हाँ तो क्या हाल है जनता वात्साब चो लोग मेरे चैनल पे नहीं उनलोगों को बता दू मेरा चैनल है लाइफस्टाइल ग्रूमिंग फिल्म्स मुसिक वीडियो और ट्रेवल का बहुत जादा शुकीन हूँ जल्दी से जल्दी क्या करना है सब्सक्राइब करना है आज की व की बालों के लिए लॉंग हेस्ट करते हैं शुरू ख्लू और तो सटर्फ यह हैं जडरूरी हमें शेंपू से पहले अपने बाल बरस कर लो उससे क्या और हमारे बालों में जो वह अइंगल पुसी कह रोगा हैं बाल एक दूसरों में फज जाते हैं, उसको खोलने के लिए एम ब्रशिंग waffle और स्लोली करना है. हलके थोड़े थोड़े बाल लेके ब्रश करोगे, न माल तोटेंगे, बाल डैमेज होंगे. आपको हलके से थोड़े बाल लेने हैं, उसको प्यार से ब्रशिंग करनी है. इसे के पास ब्योगो, coconut oil help करता है, hair breakage, moisturize करता है हमारे बालों को, blood circulation बढ़ाता है, और nutrition में भूद जादा rich होता है, coconut oil लो हलका सा और जाँ-जाँ ज़रूरी है, dryness हो रही है, scalp में, वहाँ अब जादा apply करके, रहने दो बालों में, ये भी कर सकते हो, अगर आपको सुबा श जो करते हैं, वो कर लेना, और अगर रात को नहीं लगाना है, idle time जो होता है, एक घंटे पहले, shampoo के आपको coconut oil लगा के रखना चाहिए, बालों में, उसके बाद भी आप shampoo कर सकते हो, weekends में मैं संडे को वही प्रेफर करता हूँ, संडे को 12-14 बजे के करीब, हमने लगा दिया, coconut oil रहने दिया, एक-दो बजे जाके shampoo कर लिया, और जिनके बहुत जादा लंबे बाल हैं, मैं suggest करूँगा, oil लगाने के बाद, अराम से आप hair बन लगा सकते हो, क्योंकि यह वो irritation होती है, oily बाल मुह पे आता रहता है, तो अच्छा है, जिनके लंबे बाल हो, सीधा oil लगा क बन कर लेना, third tip आती है, wash your hair, सबसे जादा जरूरी step है, हफते में दो बार आपको ठंक से shampoo and conditioning करना है, अपने बालों को, अगर आपको अपने बालों को strong और healthy रखना है तो twice a week आपको shampoo करना ही है, और एक और चीज बोलूँगा, सबसे बहले अब जो shampoo भी कर देना, वो एक य मुल्दी से करते हैं, मुल्दी कर लिया, शैंपू नहालो, नहीं, आपको यह 5-6 मिनिट अपने scalp को देना है, बड़ी प्यार से देना है, शैंपू लीजिए, पहले हलका थोड़ा shampoo लेके, dirt और impurities अपने बालों से निकाले, अराम से निकालके, उसके बाद second round जो होता है हम shampoo करते हैं, उससे हमारा क्या होगा, हमारे बाल क्लीन होंगे, अराम से scalp तक shampoo करिए, देन आप wash कर लेना, उसके बाद आपको conditioner use करना ही है, शैंपू के बाद, वो हमारे बाल moisturize करेगा, और पूरे बालों में conditioner करके रहने देना है, वो भी मैं 5-6 मिनिट अपने बालों में रह hydrate रखना है, बालों को hydrate कैसे रखते हैं, घर पे बने वे hair mask की use कर सकते हैं, मेरे channel पर मैंने hair mask धूत सारे बनाएं वे आप जो बालों को hydrate रखते हैं, अगर आपको चाहिए मैं और वीडियो बनाऊंगा, नीचे comment होगा, comment कर देना, hydrate mask जैसे आप coconut and honey use कर सकते हैं, आप य हमारे बालों को अच्छे से moisturize करेगा और बालों की quality बढ़ाएगा, अब एक और step, अब एक और step बताऊंगा, जरूरी है, लोग बोलते हैं, आप बाल कैसे care करते हैं, तिलंबे बाल कैसे रखे हैं, बाल नहीं टूट रहे हैं, आपको थोड़ी चीजों से दूर रहना है, स जरूरी काम है, तभी आपको straightener यूज करना है, और blow dryer यूज करना है, इनसे heat निकल रही है, वो हमारे बाल थिन कर रहा है, और अगर आपको use करना भी है, तो heat protector ले ले लेजिए, भूट सारे option है, मैं description box में दे दूँगा, आप वहाँ से buy कर लेना, और उसके बाद एक step आत है, आप simply वह use कर सकता है, और मुझे लगता है, 25-30 का package मिलता है, जिसके इंदे 2-3 rubber band होते ही है, आप वह use करेंगे, वो ज्यादा बैटर है, कपणों का band होता है, आप पूछना ममा के पास हो गई होगा, या घर में किसे के पास होगा, अगर नहीं होगा, बजार से rubber, rubber वाल मत लीजिए, वो हमें बालों को क्या हो रहा है, रूट से हमारे बाल निकाल रहते हैं, जिनके लंबे बाल होते हैं, वो ढंक से बान तो लेते हैं, मैंने खुद हेर बन किये हैं, यार मुझे पता है, अगर मैं दूसरा rubber band यूज़ करता है, वो rubber खुलता ही नहीं है, बाल फ शैंपू daily use नहीं करते हैं हम लोग, अगर आपको daily wash करना है है, simply tap water के नीचे सिर रखिए, और धो लीजिए, ऐसी धोना better है, शैंपू regular मत यूज़ करना, twice a week करना जरूरी है, बाकी end में मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, tip मानिये, मेरी suggestion मानिये, आपको बाल बढ़ाने, आ करूँ, यार आपको hair growth करनी है ना, थोड़ा time दीजिए, patience दीजिए, और ये जो ends है, बालों के जो ends होते हैं, इनकी cutting करा लीजिए, इससे भी hair growth में help करता है, और grooming होती है, ढंक से grooming होती है आपके बालों की, और बार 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 से बोले ना, आपको hair growth करनी है, कैसे hair growth होगी, वो cutting वैसी, बोलना भया, ends काट दो, जिससे थोड़ा मैं groom लगूँ और आपको थोड़ा time देना पड़ेगा बालों को, मुझे पता है, घर वाले बोल रहोंगे, बाल कटा हो, अभी lockdown चल रहा है, बाल कटा ले, आपकी मर्जी है, अगर आपका मन है, बाल रखने का, उसको groom रखो न, यह नहीं सामने वाला बोले, भाई, क्या रखा आपने, क्या यह तरीका रखने का, नहीं, आपको धंक से उसको groom करना ज़रूरी हो, पेशन्स के साथ ही आपकी hair growth होगी, summer's के time मैंने आप लोगों क्या बताया, shampoo आपको twice a week करना है, coconut oil यूज़ करो, Sunday Sunday coconut oil यूज़ जब भी आप dryer यूज़ कर रहे हैं, statuner यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि वो बाल हमारे पतले थिन कर देंगे, last में एक चीज़ बोलूँगा, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो, beard पे चाहिए, beard पे चाहिए, beard की care कैसे करते, मैं आप लोगों बताऊं, सिरफ एक महीने में इतनी beard growth आगी, अगर वीडियो चाहिए, वीडियो यहां है, beard की मेरी जो मैंने bald अपनी trim किये थे, और एक महीने में beard आगी, मैंने उसका कैसे ख्यार रखा, अगर आपको वीडियो चाहिए, तो मुझे बताना नचे comment box है, I will try to make a beard वीडियो, बाकी अगर आप लोगों को व लेकन दबादेना, notification तभी आने वाली है, Instagram आ रहा होगा, मुझे follow करें, अगर कोई और questions हो, मुझे DM कर देना Instagram पर, मैं आपके try करूँगा, कि मैं जल्दी सी जल्दी आपकी वीडियो बना लूँ, बाकी मिलेंगे अगली वीडियो में, जैहिन, जै भारत, बाई!